स्वागत है दोस्तों आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel Anil Thakur official में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको Y T studio के एक अपकमिंग अपडेट के बारे में बताने वाला हूं, जो कि हम सभी क्रिएटर्स को मिलने वाला है बहुत जल्द। ये अपडेट कौन सा है और ये आने वाले टाइम में तो मिलेगा ही, लेकिन अभी भी जो ये अपडेट है वर्क कर रहा है। तो आपको इस अपडेट को यूज़ कैसे करना है और ये कौन सा अपडेट है वो मैं आपको आज की इस वीडियो में बताऊंगा। तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। और दोस्तों अगर आप पहली बार हमारे यूट्यूब चैनल पर इस वीडियो को देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, क्योंकि मैं ऐसी वीडियोज़ आपके लिए रेगुलर लाता रहता हूँ। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में जिस हम अपडेट के बारे में बात करने वाले हैं वो हमको Y T studio में मिलेगा। तो सबसे पहले जो है हम अपने Y T studio में जाते हैं और यहाँ पर जाने के बाद मुझे अपनी एक वीडियो में मुझे जाना होगा। तो यहाँ पे हम अपनी एक वीडियो को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो जो वीडियो को मैंने अभी तक अपलोड नहीं किया है वो एक वीडियो में यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे जो पेन का आइकन आपको दिखाई देता है, जो कि एडिट का ऑप्शन होता है, उसमें हम जाते हैं। तो यहाँ जाने के बाद देखिए ये कौन सा अपडेट है, ये आपको मिलेगा यहाँ पे जो आपको ये प्राइवेट का ऑप्शन देखने को मिलता है। तो इस पे अगर मैं आपको क्लिक करके दिखाता हूँ तो यहाँ पे देखिए पहले हमको क्या क्या चीज़ें मिलती थी। हमको यहाँ पे सिर्फ चार चीज़ें मिलती थी, ठीक है। पहला पब्लिक, दूसरा अनलिस्टेड, फिर प्राइवेट और फिर शेड्यूल, ठीक है। लेकिन यहाँ पे हमको एक चीज़ और अब देखने को मिल रही है, जिसका यहाँ पे आपको नाम दिखाई दे रहा होगा members only, जिसके आगे बीटा भी आपको लिखा हुआ दिखाई दे रहा है। देखिए फीचर क्या है और आपको कैसे यूज़ करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। ये जो फीचर है इसका मतलब ये है कि भाई आप जब वीडियो अपलोड करोगे अपने चैनल पर तो पहले आपको चार ऑप्शंस मिलते थे। पब्लिक, पब्लिक यानी मतलब सबके लिए आप अवेलेबल कर सकते थे। जो भी वीडियो आप अपलोड करोगे तो वो पब्लिकली अपलोड होती थी। जो भी सर्च करता था यूट्यूब पे वो भी आपकी वीडियो फाइंड कर सकता था सर्च करके। दूसरा होता था अनलिस्टेड। अनलिस्टेड मतलब कोई भी अगर लिंक जिसके पास आपकी वीडियो की है वो उस वीडियो को देख सकता था, ठीक है। और इसके अलावा अगर आप अपनी वीडियो को किसी प्लेलिस्ट में ऐड कर देते हैं तो भी वो वीडियो कोई भी देख सकता है अगर आपने अनलिस्टेड सेव किया हुआ है तो। उसके बाद आता है प्राइवेट। प्राइवेट मतलब कि भाई आपकी वीडियो कोई नहीं देख सकता। लेकिन अब जो एक नया फीचर इसमें जुड़ गया है जो कि आपको यूट्यूब के डेस्कटॉप वर्जन में देखने को मिलता है, जिसमें कि आप अगर ईमेल पर किसी को उस वीडियो की लिंक सेंड करते हो तो वो उस वीडियो को ज़रूर देख सकता है। और इसके बाद आता है शेड्यूल। शेड्यूल यानी पब्लिकली ही होता है, मतलब कि जो आपको फर्स्ट वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है पब्लिक, वही ये चीज़ है। लेकिन यहाँ पे आपको शेड्यूल का ऑप्शन मिल जाता है, यानी कि आप कब चाहते हो भाई ऑटोमेटिकली वो वीडियो अपने टाइम पे जो है पब्लिश हो जाए सबके लिए, ठीक है, पब्लिकली अवेलेबल हो जाए। लेकिन अब जो एक नया फीचर यहाँ पे देखने को मिल रहा है members only का, यानी कि जब आप कोई वीडियो बनाते हो और आप चाहते हो कि आपके चैनल को जिन लोगों ने सब्सक्राइब किया हुआ है सिर्फ उन्हीं लोगों को ये वीडियो दिखाई दे, तो ये बहुत ही शानदार ऑप्शन है। और ये ऑप्शन मुझे बहुत शानदार लगा कि भाई अगर मैं कुछ ऐसी खास वीडियो बनाने वाला हूँ, कोई टिप्स एंड ट्रिक्स वाली, और मैं चाहता हूँ कि भाई मेरे जो मेंबर्स हैं चैनल के सिर्फ वही उस वीडियो को फ़ायदा उठा सकें, तो मैं इस चीज़ का यूज़ कर पाऊँगा। लेकिन ये फीचर अभी फ़िलहाल उपलब्ध नहीं है हमारे मोबाइल के एप्लीकेशन में, क्योंकि ये बीटा वर्जन में है। लेकिन आप इस फंक्शन का यूज़ ज़रूर कर सकते हो। लेकिन आपको करना कैसे है, इसके लिए आपको जाना होगा अपने YT Studio के डेस्कटॉप वर्जन में। डेस्कटॉप वर्जन यानी जो कंप्यूटर पे या लैपटॉप पे जो हम चलाते हैं उसमें जाना होगा। अगर आपके पास कंप्यूटर या लैपटॉप नहीं है तो आपको अपने किसी एक ब्राउज़र में जाना है। उस ब्राउज़र में जाने के बाद आपको वीडियोस के सेक्शन में जाना है और एडिट जैसे करते हैं उसमें जाना है। वहाँ जाकर जब आप ये ऑप्शन देखेंगे जब पब्लिकली आप शेड्यूल का, ठीक है, तो वहाँ आपको ये ऑप्शन देखने को मिलता है मेंबर्स का। तो वो जो मेंबर्स का ऑप्शन है वहाँ पे इनेबल्ड है, ठीक है। यहाँ तो डिसेबल्ड है अभी फिलहाल क्योंकि बीटा वर्जन में इसकी टेस्टिंग चल रही है। यूट्यूब देखना चाहता है कि फीचर अभी कैसा वर्क कर रहा है। लेकिन वहाँ जब आप डेस्कटॉप वर्जन में जाओगे यूट्यूब स्टूडियो के, तो वहाँ आपको ये फीचर ईजिली मिल जाएगा। वहाँ से आप चाहो तो मेंबर्स के लिए अपनी वीडियो को सेलेक्ट करके अपलोड कर सकते हो। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही था। और आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगी और वीडियो में बताई गई जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। और हमारे चैनल की वीडियोस आने वाले टाइम में रेगुलर यूट्यूब पर पाने के लिए हमारे चैनल Anil Thakur Official को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं फिर कभी ऐसी किसी वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।